आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक ऐसे फॉर्मूले के बारे में जिसका 99% का accuracy है और लाइव मार्केट में उस फॉर्मूले को लगा कर आपको दिखाने वाला हूँ किस परकार से ये फॉर्मूला लगाया जाता है किस परकार से फॉर्मूला काम करता है दोस् में एक profitable traders बन सकते हैं यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है मार्केट में एक ऐसी situation बनने देना है एक ऐसी condition बनने देना है एक ऐसा format बनने देना है जिसमें आपको 3 support और 2 resistance मिल जाए ओके यदि मार्केट में ऐसी condition बन चुकी है जहाँ पर आपको 3 support और 2 resistance मिल चुके है उस condition में आप 3SRR formula for scenario को apply कर सकते हैं और 99% का accuracy के साथ में आप market में trade कर सकते हैं और यदि आप risky traders नहीं है आपने बहुत ज़दा loss कर दिया है आप market में profitable traders बनना चाते हैं तो इस formula को आप apply कर सकते हैं live market में इस formula को मैं आपको लगा कर दिखाने वाला हूं और किस इस परकार से काम करता है यह भी दिखाने वाला हूं इसके लिए आपको करना क्या है जैसा मैंने आपको बताया है आपको 3 support और 2 resistance चाहिए यहां पर देख सकते हैं यहां पर इस live market में हमको 3 support मिल चुके हैं और 2 resistance मिल चुके हैं अब यहां पर इस वाले पर इस हमारे लिए क्या है एक resistance is जब हम यहां पर कनेट करवाईंगे इस condition में प्राइज़न यहाँ पर triangle में चल रहा है, ध्यान दीजिगा यहाँ पर यहाँ पर दोनों support trend line और resistant trend line का cross over हो रहा है, यानि कि इस condition में जिदर से भी breakout, breakdown हो यदि मान लिजे, इस support trend line का यदि breakdown होता है, उस condition में आपको put buy करना है, next level तक, next level कौन सा है, इसमें जो यहाँ पर हमको सबसे पहले, यहाँ पर जो support देखने को मिला है, यह आपका target होगा, यदि मान लिजे इस resistant trend line का उपर की तरह breakout होता है, उस condition में market का जो opening price है, यह आपके लिए target होगा ओके, तो अभी फिलाद देख रहे हैं इस condition में, आपको क्या देखने को मिल रहा है यहाँ पर जो यह trend line है, आप देखे resistant trend line है, एक हमारे देख सकते हैं यह हमारे लिए एक resistant trend line है यदि उसके उपर market closing देता है के उपर यदि closing देता है, उस condition में आपका target यहाँ पर जैसा देख पार है, मैंने जो high level है, वो आपको अपना target रखना है, यदि उस वाले resistance, यदि उस वाले resistance को भी market breakout कर देता है, यदि उस high level के उपर market closing देता है, बिना कोई reversal pattern बनाए, उस condition में आपका 99% trade बनेगा, और उस condition में आपका 99% sap trade बनेगा, उस condition में आपको जो target रखना है, market का जो opening price है, यह आपको अपना target रखना है, नीचे भी आपको कुछ support है इस support के नीचे यदि कोई candle closing देती है, बिना कोई reversal pattern बनाए उस condition में आपका जो 99% वाला sap target रहेगा यह market का जो पश्ट support बनाया है market ने, यह levels आपका target रहेगा, ओके, तो दोस्तों किस प्रकार से यहाँ पर triple S, double R formula 4 scenario काम करता है आप समझ गए होंगे इस वीडियो के माध्यम से जितना आप इस पर practice करोगे, उतना आप 99% का acquisition निकाल पाऊगे और market में जल्दी अपने loss को recover करके, market में एक profitable traders बन पाऊगे, ओके, ऐसा ही यहाँ पर 10 formula है, यानि कि super formula 4 scenario में 10 formula ऐसे आते है, जिसमें market में अलग-अलग condition में, अलग-अलग situation में, अलग-अलग यहाँ पर उन formula को apply करना होता है, और market की direction का पता लगाना होता है, यानि यदि आप 99% maximum यानि कि यदि आप 99% का accuracy निकालना चाते है, आप चाहते हैं कि आपको कभी भी loss ना हो, और एक आप जल्दी अपने loss को recover करके, एक profitable traders बन जाए, तो आज ही यहाँ पर हमारे से आप WhatsApp ग्रूप पर संप्रक कर सकते हैं, यदि आपको यदि कोई problems आती है, इन formula को apply करने में, तो मुझे आप WhatsApp ग्रूप में जरूर बताएगा, तो पर formula 4 सेनेर्यू के बारे में पूरी details जानना चाते हैं, complete video, complete series देखना चाते हैं, तो हमारे चैनल को subscribe करके, bell icon को press करना ना भूलेगा, तो दोस्तों, आज के लिए तहीं फिर next video मिलेंगे, आपके लिए एक नए information लेकर, thank you